हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-06 का टॉपिक नंबर फिफ्थ पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर हम बात करेंगे हड़प्पा की सामाजिक संरचना तथा राज्य की विशेषताओं के बारे में। दोस्तों, ये पूरे टॉपिक के अंदर में हमें दो पार्ट में पढ़ना है। पहले पार्ट के अंदर में हम बात करेंगे सामाजिक संरचना के बारे में कि हड़प्पा की सामाजिक संरचना किस प्रकार की थी। दूसरे यहाँ पे पार्ट में हम बात करेंगे कि हड़प्पा के राज्य विशेषता क्या है। अब देखो, कई सारे इतिहासकार आए तो उनका अलग-अलग मतभेद रहा आपस में। कुछ इतिहासकारों ने हड़प्पा को सरदारी प्रथा के तौर पे देखा कि हड़प्पा क्या एक सरदारी समाज है, ये मानकर चले। कुछ इतिहासकारों ने उसे राज्य प्रथा के तौर पे देखा, तो वहाँ पे हम राज्य की विशेषताओं के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, जब भी दोस्तों हम इतिहास का कोई टॉपिक पढ़ते हैं, हिस्ट्री का कोई टॉपिक पढ़ते हैं, तो सबसे पहले आपके मन में ये क्वेश्चन होना चाहिए हमेशा कि इस चीज़ के बारे में हमें जानकारी कहाँ से मिला। ठीक है, स्रोत क्या है, जानकारी का स्रोत क्या है, किस प्रकार से हमें इसके बारे में पता चला, या जो भी इतिहासकार है उसको किस तरह से पता चला, सबसे मेन चीज़ ये होना चाहिए। तो हड़प्पा की अगर मैं बात करूँ तो हड़प्पा की भी जानकारी के स्रोत हैं, और हमेशा किसी भी टॉपिक को अगर हम बात करते हैं कि जानकारी का स्रोत क्या है, तो प्रमुख तौर पे दो ही स्रोत होते हैं। पहला स्रोत को हम पुरातात्विक स्रोत के तौर पे देखते हैं, पुरातात्विक स्रोत, तो दूसरे स्रोत को हम साहित्यिक स्रोत के तौर पे देखते हैं। ठीक है, साहित्यिक स्रोत। अब देखो, पुरातात्विक स्रोत क्या होता है, जब कोई पुरानी चीज़ों को आधार बनाकर, पुरातात्विक पुरानी चीज़ों को, जैसे खुदाई में मिला कुछ, इमारतें मिली, ठीक है, शवाधान मिला, मृतभांड मिला, कोई भी पुरानी चीज़ जो खुदाई के दौरान में मिला है ना, ठीक है, उसको हम पुरातात्विक स्रोत के तौर पे देखते हैं। जो भी चीज़ खुदाई के दौरान मिला, ठीक है, चाहे इमारत हो, चाहे मिट्टी के बर्तन हो, चाहे कुछ भी हो, आभूषण हो, सारे पुरातात्विक स्रोत के अंदर में आते हैं। और साहित्यिक स्रोत के अंदर में क्या, अगर कोई भी लिखा हुआ चीज़ मिलता है, जैसे मान लो कोई ग्रंथ मिला, कोई किताब मिला, कोई वेद मिला, कुछ भी, ये सारी चीज़ें है ना, किसी यात्रा वृत्तांत मिला, ठीक है, कोई बिल पर्ची कुछ भी मिला ना, तो सारा साहित्यिक स्रोत के अंदर में हम रखते हैं। ठीक है, समझ में आता है। तो ये दो प्रमुख स्रोत होते हैं। हड़प्पा की सभ्यता की जो जानकारी के स्रोत हैं उसमें हमें सिर्फ पुरातात्विक स्रोत के आधार पर ही हम उसके बारे में डिस्कस करते हैं, वहाँ पे कोई साहित्यिक स्रोत नहीं है। ठीक है, सबसे बड़ी चीज़ ये रहती है हड़प्पा के विषय के अंदर में। और पुरातात्विक स्रोत के अंदर में क्या होता है कि अगर हमें कोई चीज़ दिखा तो जो दिख रहा है उसके हिसाब से ही कल्पना करके या उसको इमेजिन करके या उस टाइम पीरियड के हिसाब से हम सोच कर इतिहासकार जो होते हैं उसके बारे में बताते हैं कि ये इस प्रकार से रहा होगा। एग्जैक्ट क्या है किसी को पता नहीं चलता है। सपोज करो कोई मान लो बर्तन है, ठीक है, बड़ा बर्तन है, उसका क्या पता किसी और चीज़ के लिए यूज़ होता हो, पर जब इतिहासकारों ने देखा तो उनको लगा कि शायद ये अनाज रखने के लिए होता होगा, स्टोरेज के लिए यूज़ करते होंगे, क्या पता वो जानवरों को खिलाने के लिए यूज़ करते हो बड़े बर्तन का, ठीक है, या फिर कुछ और चीज़ें करने के लिए यूज़ करते हो। बट हमने जब देखा तो उसके हिसाब से वहाँ पे हमने अपना अनुमान लगाया और वही आज हम पढ़ते हैं। ठीक है, समझ में आता है। ये थोड़ा सा चैप्टर से आपके हटके था, जिससे आपको थोड़ा सा बेसिक चीज़ें क्लियर हो, उसके बाद हम आगे स्टार्ट करते हैं। ठीक है, अब देखो दोस्तों, यहाँ पे जब हम बात कर रहे हैं हड़प्पा की सामाजिक व्यवस्था का, कि सामाजिक संरचना किस प्रकार का था, तो बहुत सारे जो इतिहासकार आए उन्होंने बोला हड़प्पा क्या एक सरदारी समाज के तौर पे है। सरदारी समाज क्या होता है कि जहाँ पे सरदार मेन होता है, प्रथम होता है, वो मतलब कबीले टाइप का एक मान के चलो, हड़प्पा को सरदारी समाज बताया। ठीक है, सरदारी समाज बताया। अब यहाँ पे क्या होता था, सरदारी समाज में संगोत्रीय नातेदारी बनती है, ठीक है, मतलब गोत्र के हिसाब से नातेदारी संबंधी बनते हैं, जिसका सामाजिक और आर्थिक लाभ मेन मोटिव होता है, ठीक है, सामाजिक तौर पर आर्थिक तौर पर लाभ हो उसका मेन मोटिव रखकर किया जाता है। अगर हम हड़प्पा को राज्य समाज के तौर पर देखते हैं, ठीक है, कि हड़प्पा क्या है, राज्य समाज है, तो वहाँ पर क्या होता है कि नातेदारी पृथक संबंधों की स्थापना होती है, अलग अलग संबंधों बनाए जाते हैं, ठीक है। संगोत्रीय मतलब तो ये तो नॉर्मली हो गया कि हाँ सरदारी है, उधर से उधर मिलकर बन जाता है, आर्थिक और सामाजिक लाभ के हित कारण से हम सरदारी प्रथा के अंदर में संबंध बनाते हैं। पर जब हम राज्य की बात करते हैं तो वहाँ पे अलग अलग तरह के संबंधों की स्थापना की जाती है, जिसका मेन आधार क्या होता है, कई बार हम उपहार देकर, ठीक है, उपहार देकर, गिफ्ट देकर हम संबंध बनाते हैं कि भैया ये लो मेरी तरफ से गिफ्ट है, और संबंध बनता है। दूसरा क्या होता है, वैवाहिक संबंध बनाते हैं, शादी वादी करके वैवाहिक संबंध बनते हैं, ठीक है। और तीसरा होता है कि संरक्षण, मान लो किसी को हमने संरक्षण दिया कि आप मेरे अंडर में हो, आप सुरक्षित हो, या फिर मैं आपके अंडर में हूँ, मैं सुरक्षित हूँ, तो संरक्षण के थ्रू, या फिर ग्राहक के तौर पर, ठीक है, संरक्षण या फिर ग्राहक के तौर पर। ग्राहक क्या होता है कि मान लो मैं आपका सामान खरीद रहा हूँ, ठीक है, तो आपका ग्राहक के तौर पर हूँ, तो इस तरीके से ये संबंध बनाए जाते थे राज्य के अंदर में, जबकि सरदारी वाले में अलग तरीके का था, ठीक है। तो यहाँ से अब क्या होता है, इन संबंधों के बारे में हम बात क्यों कर रहे हैं। अब मैं हूँ, मेरी शादी हुई, संबंध बना, बच्चे हुए, उनकी शादी हुई, तो क्या वो परिवार का विस्तार हो रहा है, ठीक है, साम्राज्य का विस्तार हो रहा है, ठीक है, तो हमारे सोर्स का भी विस्तार हो रहा है। तो उसी तरीके से हड़प्पा का विस्तार क्या है, किस तरह से विस्तार हुआ, उसको जानने के लिए यहाँ पे हड़प्पा को दो अलग अलग, ठीक है, आइडियोलॉजी के हिसाब से परखा जाता है कि अगर राज्य के हिसाब से हड़प्पा ये है तो हड़प्पा के अंदर में ये चीज़ें हुई होंगी, संबंध इस आधार पर बना होगा। अगर सरदारी प्रथा हड़प्पा के अंदर में रहा होगा तो इस तरीके से बना होगा। अब इन दोनों के बारे में ही डिस्कस क्यों कर रहे हैं कि एग्जैक्ट क्यों नहीं बताते, तो इसका रीज़न ये है दोस्तों, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि हड़प्पा का जो भी हमें प्रमाण मिला है वो पुरातात्विक आधार है, ना कि साहित्यिक आधार। साहित्यिक आधार में तो लिखा हुआ रहता है कि हाँ ये वाला ऐसे ऐसे हुआ, तो उसके आधार पे हम बताते, पर साहित्यिक आधार नहीं है तो जिसके कारण से हम इस तरह से कल्पना करते हैं, ठीक है, समझ में आता है। आगे मैं बात करूं कि ये जितने भी संबंध होते हैं इनका मेन उद्देश्य होता है राजनीतिक उद्देश्य, स्पेशली राज्य वाले के अंदर में जो ये संबंध बनाया जाता है इनका मेन उद्देश्य होता है क्या है, राजनीतिक उद्देश्य माना जाता है, ठीक है। आगे मैं बात करूँ समाज की पृथकता का संदेश मिलता है। इससे क्या होता है कि जो समाज है वो अलग अलग भी अलग डिवाइड हो रहा है, ठीक है, मतलब ये चीज़ है कि आगे समाज का पृथकता वाला मैं थोड़ा आगे बढ़ गया, थोड़ा सा उससे पहले आते हैं। अब देखो, अब हमें समझ में आ गया हड़प्पा में या फिर सरदारी प्रथा है या फिर राज्य प्रथा है, दोनों हम मान के चलते दोनों हैं। पर हड़प्पा की जब हम राज्य व्यवस्था को देखते हैं, वहाँ पे नगरीय व्यवस्था को देखते हैं, नगर व्यवस्था, नगर व्यवस्था के अंदर में हड़प्पा दो पार्टों में बटा हुआ है। एक तो आपका हैगा दुर्ग, ठीक है, दुर्ग कहते हैं, दुर्ग और दूसरा आएगा निचला शहर, ठीक है, दुर्ग और निचला शहर, ठीक है। दुर्ग को मतलब ऊंचाई पे बसा हुआ था और निचला शहर टाउन मतलब डाउन टाउन हॉल के नाम से इसको जाना जाता था, ठीक है, डाउन टाउन ऐसा करके नाम से जाना जाता था, निचला शहर के तौर पे देखा गया, ठीक है। तो ये दोनों क्या है, शहर है जो बसा हुआ है। अब दुर्ग क्या था, इलाके छोटे थे, ठीक है, और निचला शहर का जो इलाका था वो विस्तृत था, बड़ा था। अब इन दोनों के अंदर में भी क्या अलग दिखाता है कि भैया दोनों में कुछ ना कुछ तो डिफरेंस रहा होगा। एक ऊंचाई पे बसा हुआ है जो छोटा है और जो नीचे में बसा हुआ है वो बहुत बड़ा है, विस्तृत है। तो यहाँ पे क्या दिखाता है, सामाजिक विभिन्नता का संकेत मिलता है कि सामाजिक आधार पर ये इसमें डिफरेंसेस रही होंगी कुछ इसके अंदर में। बस्तियों के अंदर में जो काम होते थे उसका भी डिफरेंसेस रहा होगा दोनों के अंदर में। नॉर्मली दुर्ग को, जो दुर्ग किला है उसको देखने पे पता चलता है कि ये किला प्रशासनिक अधिकारियों का बना होगा, ठीक है, या फिर जो राजघराना रहा होगा या जो भी रहा होगा, प्रमुख जो अधिकारी लोग रहे होंगे उनके लिए दुर्ग किला का निर्माण किया गया होगा। और निचला शहर जो निम्न वर्ग के लोग थे उनके लिए निचला शहर का निर्माण किया गया होगा, ठीक है। तो इस तरीके से क्या इनकी सामाजिक मतभेदता का भी पता चलता है, ठीक है, कार्य के आधार पर विभिन्नता का भी यहाँ पे हमें पता चलता है, ठीक है। साथ साथ में आकारों की विभिन्नता, अब देखो आकार दुर्ग वाला छोटा है और नीचे वाला बड़ा है, तो आकारों की विभिन्नता का भी पता चलता है। आकारों की विभिन्नता से ये भी हमें समझ में आता है कि दुर्ग वाले के अंदर में क्या था कि जो परिवारों की संख्या रही होगी वो कम रही होगी, कुटुंब परिवार, ठीक है, वो कम रहे होंगे। पर जो निचला शहर था वो अगर आकार में बड़ा है तो मतलब क्या वहाँ पे लोग पॉपुलेशन ज़्यादा होगी, जनता ज़्यादा होगी, तो उनका जो कुटुंब परिवार की जो संख्या होगी वो भी अधिक होगी, ये भी हम देखते हैं। साथ साथ में हम यहाँ पे बात करते हैं कि समाज में व्यवसायगत विभेद भी रहा होगा, ठीक है, जो व्यापार को लेकर भी डिफरेंसेस रही होंगी, दुर्ग में अलग तरह का व्यापार चलता होगा और निचला शहर में अलग तरह का व्यापार होता होगा, ठीक है। आगे हम बात करते हैं कि हस्तनिर्मित जो वस्तुएं होती थी, जो हाथ से बनाई गई वस्तुएं, उसके उपयोग में भी विभिन्नता देखने के लिए मिलती है, अलग अलग तरीके से उपयोग करने के लिए मिलता था। जैसे निचला शहर में मिट्टी के बर्तनों पे, मिट्टी के पक्की मिट्टी के बर्तनों पे ज़्यादा फोकस किया गया, पर वहीं पर जो दुर्ग किला है उसके अंदर में फाइनस की धातु मिलती थी, का, कांचे की बर्तन मिलती थी, ठीक है, और फाइनस धातु के अलग अलग तरह की चीज़ें देखने के लिए हमें मिलती थी दुर्ग किले के अंदर में। पर जब हम निचला शहर की बात करते हैं तो निचला शहर में पक्की मिट्टों पक्की मिट्टी के ज़्यादातर हमें चीज़ें मिलनी देखने के लिए मिली, चाहे मिट्टी हो, बर्तन हो, चाहे मिट्टी हो, चाहे शंख हो, सीपी हो, चूड़ियाँ हो, पत्थर हो, ये सारे क्या अलग अलग तरह की चीज़ें जो सस्ती चीज़ें थी वो निचला शहर में देखने के लिए मिला। जबकि दुर्ग शहर में एक्सपेंसिव चीज़ें को हमें देखने के लिए मिलता है। जैसे फाइनस के जो धातु होते थे वो बहुत महंगे होते थे, चमकदार होते थे, ठीक है, तो वो हमें दुर्ग के अंदर में देखने के लिए मिला, ठीक है। तो इस तरीके से हम मतभेद भी देखते हैं कि उपयोग की जाने वाली वस्तुओं में भी मतभेद था। आप ये समझ के चल सकते हो कि एक व्यक्ति, ठीक है, मान लो दिल्ली के कोई स्लम एरिया में रह रहा है और दूसरा व्यक्ति दिल्ली के हाई क्लास साउथ दिल्ली में रह रहा है, ठीक है, दोनों के अंदर में डिफरेंसेस होगा, उसका घर बड़ा सा होगा, इसका घर पंद्रह बीस पच्चीस गज का घर होगा, ठीक है। तो इस तरीके से छोटा सा घर है, रहता है, एक कमरे में पांच लोग रह रहे हैं, वहाँ पे हर बंदे के लिए पांच कमरे हैं, तो इस तरीके से थोड़ा सा डिफरेंसेस हैं और यहाँ पे भी वही हम मानकर चलते हैं, ठीक है, आज के हिसाब से इसकी तुलना करें तो।
आगे मैं बात करूँ समाधान, जिसमें शवों को रखा जाता था, समाधान जहाँ पे दफनाया जाता था, रखा जाता था, उसके अंदर में भी डिफरेंसेस मिलती हैं, ठीक है। जैसे जो दुर्ग वाले होते थे वो बड़े बड़े पात्रों को रखा जाता था उसके अंदर में, ठीक है, कलश वलश को अच्छे तरीके से मतलब ना विस्तृत कलश वलश को स्थापना की जाती थी, रखी जाती थी, ठीक है। पर जो निचला शहर वाला होता था वो क्या करते थे, मिट्टी के बड़े बड़े ताबूतों को रख देते थे, अलग अलग तरह की चीज़ें रख देते थे। तो वो दोनों के अंदर में थोड़ा सा वहाँ पे भी डिफरेंस है। साथ साथ में सबों के साथ में कई बार गहने जेवर भी रखना होता था, आभूषण भी रखने होते थे, तो उसके अंदर में भी डिफरेंसेस हैं, क्योंकि कई बार ये शंख सींग हड्डी हड्डियाँ के जो माले वाले होते थे इनके, या फिर शंख वंख होते थे, ठीक है, और भी कई तरह के पत्थरों का जो पहनते थे वो सारा रखा जाता था। पर जो दुर्ग किले के लोग थे वो उनके जो समाधान देखने के बाद ये पता चलता है कि उसमें अलग अलग तरह की चीज़ें, महंगी चीज़ें रखी जाती थी। अब ये देखो, अब हमने समाधान देखा, अब समाधान देखने के बाद हमें पता कैसे चला कि ये महंगा वाला और ये वो सस्ता वाला है, ठीक है। इसका रीज़न ये देख सकते हैं कि समाधानों के अंदर में रखी गई जो चीज़ें थी वो इंडिकेट करती थी कि ये किसी अच्छे व्यक्ति का रहा होगा, ठीक है, हष्ट पुष्ट फैमिली से बिलोंग करता होगा, और ये किसी गरीब फैमिली से बिलोंग करता होगा। इसके आधार पर ये चीज़ें तुलना की जाती हैं, ठीक है, समझ में आता है। इसका एक रीज़न ये भी है कि जैसे मान लो दुर्ग के अंदर में जब खुदाई हुई हो, जो भी चीज़ें हों, वहाँ पे जो प्रमाण मिले वो उन जो शवादार थे उनसे मैच करता था, ठीक है, जिसके कारण से उसको दुर्ग से रिलेट किया गया और दूसरे साइड में जो दूसरा मिला उसको निचला शहर से रिलेट किया गया। ये भी एक चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं, ठीक है, समझ में आता है। हड़प्पा के समाधान के अंदर में निवास स्थान से दूर दूर स्थित थे, जो भी निवास स्थान जहाँ पे लोग रहते थे उससे ज़्यादा दूर पे समाधान और कब्रिस्तान जो भी होता है वो बनाया गया था, ठीक है। कर्मकांडों का चित्रण सेलखड़ी पत्थरों के आधार पर मिलता था, ठीक है। सेलखड़ी जो पत्थर होते थे मोहरे बनाने के लिए, सिक्के बनाने के लिए सेलखड़ी पत्थरों का उपयोग किया जाता था हड़प्पा के अंदर में, जिसके अंदर में अलग अलग तरह के देवी देवताओं की फोटो जैसे बनी होती थी, पेड़ पौधों के चित्र बने होते थे, तो उसके आधार पर भी कर्मकांडों का अध्ययन हमें करने में मिल, सहायता मिलती है। साथ साथ में मोहनजोदड़ो का विशाल स्नानागार जो था वो भी एक तरह का कर्मकांड ही हमें बताता है कि किस तरीके से उनका रहन सहन रहा होगा, किस प्रकार से उनकी प्रक्रिया जीवन शैली रही होगी, उसके बारे में हमें स्टडी करने का मौका देता है मोहनजोदड़ो का स्नानागार, विशाल स्नानागार, ठीक है, समझ में आता है दोस्तों। ये तो नॉर्मली मैंने आपको सामाजिक संरचना के बारे में हड़प्पा की बताया। थोड़ा सा और मैं आगे जाऊं तो मोहरों के ऊपर में अलग अलग तरह के चिन्ह होते थे, जो मुहर होते थे ना बने हुए उनके, ठीक है, मोहरों के ऊपर में अलग अलग तरह के चिन्ह होते थे। किस प्रकार के चिन्ह होते थे अगर मैं इसके बारे में बात करूं तो पशुओं का चिन्ह होता था, पशु का बना दिए। अब पशु का चिन्ह उन पशुओं का बनाते थे जिनकी वो मान्यता थी, जिनकी वो पूजा करते थे। या फिर वर्णात्मक चिन्ह होते थे। वर्णात्मक मतलब क्या, कोई अक्षर वर्ण का उसके ऊपर भी अंकित किया गया उसके आधार पर होता था, ठीक है। या फिर क्या होता था, वनस्पति, कोई पेड़ पौधा बना दिया गया, वनस्पति वन का कोई फोटो बना दी गई, उस आधार पर होता था। या फिर मानव आकृति, कोई मानव आकृति बना दिया गया, ठीक है। या फिर लिपि, कोई मतलब भाषा लिपि, उनकी जो वो लैंग्वेज थी वो उसके ऊपर अंकित की गई। तो इस आधार पर जो मोहरों के ऊपर में चीज़ें होती थी, और इन मोहरों से भी हमें बहुत सारी चीज़ें पता चलती थी। मोहरों के ऊपर में क्या छपा है तो उनके कुल देवी देवता होंगे, या फिर वो उन्हें मानते होंगे, या फिर राजा है तो राजा के बारे में पता चलता था, ठीक है। या फिर उनकी जो लिपि है, लिपि के बारे में पता चलता था। तो मतलब बहुत सारी जानकारी हमें मोहरों से भी मिलता है, ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पे ये वाला टॉपिक हमारा खत्म होता है। अगर हमें अब राज्य संरचना के बारे में थोड़ा सा बताऊं, ये तो मैंने आपको सामाजिक संरचना सारा बताया, ठीक है, आई होप सो आपको समझ में आया होगा सामाजिक संरचना क्या होता है। अब हम थोड़ा सा राज्य संरचना के बारे में बात करते हैं, राज्य की विशेषताओं के बारे में बात करते हैं कि राज्य की विशेषता क्या है। अब देखो, राज्य की विशेषता के बारे में बात करें तो मोहनजोदड़ो और हड़प्पा की जो बस्तियां होती थी काफ़ी विस्तृत थी, ठीक है, दोनों में काफ़ी ज़्यादा मतलब विस्तार तो हुआ पर अलग अलग थी, निवास स्थान में अलगता थी, विभिन्नता थी, ये हमें देखने के लिए मिलता है। साथ साथ में बस्तियों को निरीक्षित और निर्माण मतलब निर्माण करने में बहुत समय लगा होगा, जिस हिसाब से देखा जाता है कि इतना बड़ा है बना हुआ तो निर्माण करने में बहुत समय लगा होगा, और नियमित रख रखाव में इसके ऊपर में ध्यान दिया जाता होगा, ठीक है, क्योंकि इस तरह से बनी हुई थी कि नियमित रख रखाव बहुत ज़रूरी रहा होगा। साथ साथ में सड़कों का निर्माण किया गया था, ठीक है, सड़क पूरी एकदम तरीके से बनी हुई थी। नालियों का निर्माण किया गया था, नालियों के निर्माण के साथ साथ में जल निकासी के बारे में जोर दिया गया था। जो भी सड़कें थी वो एक दूसरे को 90 डिग्री के एंगल पे काटती थी, ग्रिड पद्धति पर आधारित सारी सड़कें थी, ठीक है। भंडारण सुविधा, अनाज वनाज रखने के लिए भंडारण सुविधा का भी हमें कई जगह पे देखने के लिए मिलता है कि भंडारण सुविधा भी उपलब्ध थी, ठीक है। अगर भंडारण सुविधा है तो उसको उतारने के लिए, लादने के लिए क्या मजदूर वर्ग का भी वहाँ पे उपलब्धि रही होगी, ठीक है, उसकी मदद से ही चढ़ाया उतारा जाता होगा जो भंडारण सुविधा के अंदर के लिए अंदर हम बात करें तो, ठीक है। यहाँ पे दो इतिहासकार आते हैं, W F W F Fairservice करके एक आते हैं और दूसरे आते हैं जे शेखर से, से सेफर, ठीक है, W S W F Fairservice और दूसरे होते हैं जे सेफर, ठीक है, जे सेफर। ये दो इतिहासकार आते हैं। इन्होंने जो हड़प्पा को सरदारी प्रथा के तौर पे जाना कि हड़प्पा क्या एक सरदारी प्रथा है, ठीक है, इस तरीके से। और सिंधु घाटी के अंदर में अनेक शहर और राज्य थे, ठीक है। ऐसा माना जाता है कि अगर सरदारी प्रथा नहीं है सिंधु घाटी तो फिर उसके अंदर में अनेक शहर और राज्य रहे होंगे हड़प्पा के अंदर में, ठीक है। और प्रमुख केंद्र के तौर पे मोहनजोदड़ो था और द्वितीय प्रमुख केंद्र के तौर पे हड़प्पा को जाना गया, ठीक है। तो इस तरीके से पूरा आपका क्वेश्चन यहाँ पे टॉपिक नंबर फिफ्थ का खत्म हो जाता है, ठीक है। वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके बता सकते हैं। और दोस्तों ये जो MHI-06 का है वीडियो मैं करवा नहीं पाया था, syllabus पूरा करवा नहीं पाया था, तो इसके कारण से मैं इस तरह से टॉपिक वाइज आपके लिए वीडियो लेकर आ रहा हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो कमेंट, शेयर, लाइक, सब्सक्राइब जरूर करें। और इस तरह के ऑलमोस्ट आपके 20 से 25 टॉपिक्स होने वाले हैं, ठीक है। मैं ट्राई करूँगा ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक्स मैं कवर करवा पाऊँ। तो और भी अगर आपको वीडियो चाहिए तो आपका रिस्पॉन्स ही मुझे बताएगा कि वीडियो चाहिए या नहीं चाहिए। जो भी आपका रिस्पॉन्स रहेगा उसके हिसाब से मैं आगे मूव करूँगा। अगर आपको वीडियो चाहिए होगा तो कमेंट कीजिए, मैं वीडियो बनाऊंगा और आपके लिए लेकर आऊँगा। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.